हलो फ्रेंड्स गूड इबनी स्वागत है आप लोगों का वर्ल्ड आप फिजिक्स के यूट्यूब चैनल पर दोस्तों कैसे हैं आप लोग आसा करते हैं अच्छे होंगे दोस्तों आप लोगों का एक्जाम नजदीक आ रहा है खास कर ऐसे बच्चे जो ट्वेल्ड का एक्जाम देने वाले हैं और आप लोग हर जगह बहुत अच्छी दूरी तक पढ़ाई भी कर चुके होंगे अपने अलग-अलग सब्जेक्ट में परन्तु क्या आपको पता है क आपकी तयारी कैसी है आपका नॉलेज कैसा है और क्या आप ये जानते हैं कि जो आदमी आपको ये बताने की कोशिस करेगा कि आपकी तयारी खराब है इसको ठीक करो तो क्या आप उसे छोड़ देंगे क्या आप उसे बक्स देंगे क्या आप उसे माफ कर देंगे क्या उसे दिलाना बहुत जरूरी है कि आपकी तैयारी कैसी है इस क्रम में हमने अपने सभी बैचेज में फॉर्मूला पूछने का एक टास्क दिया कि आप लोगों से फॉर्मूला पूछा जाएगा बहुत सारे बच्चे फॉर्मूला जब पता चला की पूछना है वो किसी तरह उसको रटने की कोशिस करने लगे कि हम कोई इंट्री मिल जाएं हम अंदर चले जाएं हम बैठ जाएं इन सब कोशिसों की वजह से आपका दिमाग आपका मेहनत बड़बाद हो जाता है तो सर क्या कोशिस करनी चाहिए कोशिस आपको ये करनी चाहिए कि आप जो चीजें पर रहे हैं वो क्यों आया कहां से आया कैसे आया थोड़ा समय दे कर आज जो आपसे फॉर्मूला पुछा जा रहा है वो एक दिन का नहीं है वो आठ महिने से आप पर रहे हैं इसलिए तो फिर आप रिभाईज करते हैं, रिभाईज करने में complete formula याद नहीं करना पड़ता, रिभाईज करने में अगर आप किसी chapter में 20 formula पढ़े हैं, तो रिभाईज करने में 3-4 formula पर ध्यान दिया जाता है, बंकी सब आपको permanently और याद ही रहना चाहिए था, already याद रहना चाहिए नहीं है, अगर ऐसा है, तो दिक्कत है, इन सब चीजों को हम भाप रहे थे, आपको भी अहसास दिला रहे थे, कल भी formula पूछने का प्रोग्राम जारी ही रहेगा, लेकिन अपनी तरफ से हम एक कोशिस करने बाले हैं, और कल रात में हम 7.30 में लाइब आने बाले हैं, पढ़ना है, कैसे सीखना है, कैसे याद करना है, अपने नजर ये से एक बार फिर बताने वाले हैं, और आसा करते हैं कि आपको अपनी गलतियों का आसास हो, कि चीजों को छोड़ देने से वो बहुत मुस्किल हो जाता है, अभी तो सोचिए सिर्फ formula याद करने की बात है, फिर definition आएगा, derivation आएगा, long answer question, short answer question, objectives, एका एक पूरे syllabus का कैसे कीजिएगा, हम जानते हैं कि अभी कितना भी आपको समझाया जाएगा, आप इस बात को ध्यान नहीं देंगे, लेकिन उन बच्चों के लिए हम live आ रहे हैं, जिनको ये feel हो कि नहीं, अब हम कोसिस करेंगे, इमानदारी से कोसिस करेंगे, तो मिलते हैं कल शाम सारह साथ बजे, यानि 10, 9, 2024 को मंगलवार को शाम सारह साथ बजे live और चाहे ये live कितना भी देर का हो, हम complete volume 1 आपको revise कर के बताएंगे, सोच के सोच के बताएंगे कि क्या formula आपको बोलेंगे कि देखो बाबु क्या ये formula तुमको याद था, सोचो, क्या ये याद है, आपके brain पर हो सकता है, असर पड़े, और जब एक बार आप फिर से मेरे सब्दों में सुनेंगे, तो हो सकता है, आपको कुछ याद आ जाए, तो मिलते हैं कल, और formula याद करना जारी रखिए, मेहना जारी रखिए, लेकिन पढ अधाई अपने लिए किजी, अगर आप अपने सिखने के लिए पढ़ेंगे, तो लंबे समय तक चीज़ां याद रहेगी, बाई बाई, टेक केर, मिलते हैं कल,